जे मसी की दोस्तों, आज की सुरिगे बनना का भाग हमने लिया है सबुब देशब की पुस्तक, उसका बारवा, अध्याय और उसका पहला वचन वचन कहता है, अपनी जवानी के दिनों में अपने स्रजनहार को स्मन रख इससे पहले कि वेपत्ती के दिन और वेवर्ष आएं जिन में तू ये कहे, इन में मेरा मन नहीं लगता धन्यवाद पता परमेशर अध्री शेतावनियों में सत्यता है, प्यार है परमेशर, शिक्षा है धन्यवाद पता परमेशर दोस्तों वचन हमें क्या बताता है वचन हमें बताता है कि अगर हम अपने जवानी के दिलों में परमिश्र को याद नहीं रखेंगे अगर हम उसके ग्यान को अपने दिल में नहीं रखेंगे अगर हम नहीं जानेंगे कि परमेशर कौन है उसने सिश्टी क्यों बनाई उसने क्यों हमें भेजा इस धर्ती पर हमारा क्या उप्योग है हमें क्या करना है कहा जाना है अगर ये सारी शिक्षा हमारे पास नहीं है हमारे बच्चों के पास नहीं है तो जवानी के दिन संखर्ष से भी देंगे और जब थोड़ी सी वेपत्ती आएगी आप उक्चा जाएंगे आप परशान हो जाएंगे आपके भच्चे परशान हो जाएंगे और जब परशान हो जाएंगे तो पाप में पढ़ जाएंगे क्योंकि उनके पास ग्यान नहीं है उनके पास शिक्षा नहीं है उनके पास परमेश्वर नहीं है उनके पास संसार है वो संसार को लेकर चल रहे हैं क्योंकि आपने बताया नहीं आपने बताया नहीं कि परमेश्वर स्वर्ग में है और परमेशर जी भी थे और परमेशर आपसे प्यार करता है कि हम उसकी महीमा कारण बने इसलिए परमेशर है में चुना है हम उसकी जोती है इसलिए हमारे बच्चों के पास वो ग्यान होना बहुत जरूरी है बजन साइता 127 का तीसरा कहता है देखो बच्चे यहुआ के दिये हुए दान है गर्ब का फल उनकी ओड से प्रतिफल है सुना दोस्तों परमेशर जो बच्चा आपकी गोत में डालता है परमेशर जो बच्चा एक मा के गर्ब से पैदा करता है वो बच्चा उसके लिए एक दान है और उस दान को समालना हमारा काम है एक दान के रूप में हमें उस बच्चे को लेना है हमें उस बच्चे को पहली श उसने अपने कलोते पुत्र का बलेदान दिया और वो परमेश्वर मुसीब्ते लेकर नहीं आता है दुख लेकर नहीं आता है बिमारिया लेकर नहीं आता है वो परमेश्वर हमें सुख देने के लिए थर्टी पर भेशता है ये सारे ग्यान हमें होना चाहिए ये सारा ग्यान हमारे बच्चों को होना चाहिए ताकि विपत्ती आए तो वो समझ जाए कि शैतान विपत्तियों को लेकर आ रहा है आजमाईश्या आए तो वो समझ जाए कि शैतान आपका शैतान हम हमें इस परिश्या में ढाल रहा है मेरे दोस्तों, बहुत ज़रूरी है ये ज्ञान हम अपने बच्चों को दे एए हन्ना को याद करिए, हन्ना के बास बच्चा नहीं था, और हन्ना ने परमेश्र से वा Почему बान दी थी कि मैं जो बच्चा होगा, मैं उसे परमेश्र को देतूँगी हाने रहिया लेकिन तीन साल तक हन्ना ने अपने बच्चे का कोई जनम दिन नहीं मनाया कोई उपहार नहीं उसने स्विकार किया कोई मिठाई स्विकार नहीं की कोई बच्चे के लिए प्रेजंट आपका स्विकार नहीं किया उसने अपने बच्चे को दूद पिलाते हुए यहुआ के बारे में बताया परमेशर के बारे में बताया उसका नाम शैमिल रखा शैमिल का मतलब है कि परमेशर की ओर से मुझे मिला है वो जब भी उस अपने बच्चे को शैमिल मुलाती थी उसे याद था कि वो परमेशर की पीछे मुण कर नहीं देखा, क्योंकि उसके पास ग्यान था, उसके सामने पिता था, वो जानता था कि मेरा पिता कौन है, वो जानता था कि मुझे आशीर जैने वाला कौन है, वो जानता था कि मुझे संसार में क्या करना है, और इसलिए जब शेमल बड़ा हुआ, बाइबल कि उसके मुख से जो निकलता था वो पूरा होता था परमेश्वर ने उसके मुख से निकलिवी हरवानी को पूरा किया क्योंकि वो जानता था परमेश्वर कौन है वो जानता था कि मुझे क्या करना है वो जानता था कि मुझे क्यों आया है क्यों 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 हन्ना ने को घ्रष्यार को जान जाएंगे, कैसी भी वेपत्ति आएगी, कैसी भी असमाईश आएगी, कैसी भी परिक्ष आएगी, लेकिन बच्चे डटकर उसका मुकाबला करेंगे, क्योंकि वो जानते हैं ये हमारो быवा पर्मेशे हमारे साथ है, चीवित है, और वो हमसे प्यार करता है और वो हमारे लिए कुछ भी कर सकता है हालेलिया तो आईए दोस्तों इस सुबह हम प्रात्वना करते हैं और आज से वाचा बांते हैं कि अपने बच्चों को और अपने ही बच्चों को नहीं अगर पड़ोस में कोई बच्चा मिले उससे कहिए परमेशर के बारे में अगर कहीं कोई बच्चा हमें दिख जाए पास में उससे कहिए गार्डन में आप जाएं और बच्चों को खेलते हुए देखें उन्हें शिक्षा दीजिए परमेशर के बारे में यही ग्यान है यही ग्यान हमें बाटना है क्योंकि हम महीमा का कारण बने परमेश्व ने इसलिए हमें चुना है आईए हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्व तेरे पवित सामर्थी नाम के लिए परमिश्व धन्यवाद इन बच्चों के लिए आशीश मांगते हैं सुनने वाले हर भाई बैन के लिए ग्यान सुबत ही मांगते हैं परमिश्व ताकि तेरा ग्यान इन बच्चों के द्वारा संसार तक पहुंचे ये बच्चे जब तेरा ग्यान हासिद करें तो एक युद्धा की तरह अपने जीवन को बिताएं इश्यो मस्या के पवित सामर्थी नाम से मांगते हैं धन्यवाद देते हैं प्रातर आपने सुनियर को बूल किये मैं नहीं मैं नहीं